नमस्कार, Prabhasakshi के खास कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पांच राज्यों की, जहां पर विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। भारत समेत दुनिया का लगभग हर एक मुल्क 2021 में भी कोरोना महामारी से आहत था और अब हम नए साल की दहलीज में बैठे हुए हैं। ऐसे में कोरोना के नए वेरिएंट ने दस्तक दे दी है। इसके साथ ही हमारा मुल्क चुनावों की तरफ बढ़ रहा है। साल 2022 के शुरुआती महीने में पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिनमें उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, पंजाब और मणिपुर शामिल हैं। ऐसे में आज हम आपको इन राज्यों के नेता प्रतिपक्ष के बारे में जानकारी देंगे। उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। ऐसे में विपक्ष का सारा दारोमदार अखिलेश यादव की पार्टी के ऊपर है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी हैं। 9 जुलाई उन्नीस सौ तिरपन में जिला बलिया के गोसाईपुर में जन्मे राम गोविंद चौधरी ने लखनऊ विश्वविद्यालय से कानून की पढ़ाई की थी और फिर उन्होंने वकालत भी की। अखिलेश यादव के करीबी माने जाने वाले राम गोविंद चौधरी आठ बार के विधायक हैं और वो बेसिक शिक्षा मंत्रालय और बाल विकास मंत्रालय का भी पदभार संभाल चुके हैं। जयप्रकाश नारायण और पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के साथ काम कर चुके राम गोविंद चौधरी ने छात्र राजनीति से अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत की थी और आपातकाल के दौरान जेल भी गए थे। उत्तराखंड। उत्तराखंड में इस वक्त पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व वाली भाजपा की सरकार है और कांग्रेस विपक्ष की भूमिका अदा कर रहा है। ऐसे में कांग्रेस ने प्रीतम सिंह को नेता प्रतिपक्ष बनाया था। साल 2011 में प्रीतम सिंह को सर्वश्रेष्ठ विधायक पुरस्कार से नवाजा गया था। वो उत्तराखंड सरकार में कई महत्वपूर्ण मंत्रालयों का पदभार भी संभाल चुके हैं। इसके अलावा साल 2017 में उन्हें प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया था। इतना ही नहीं, प्रीतम सिंह चकराता से पांचवी बार विधायक चुने गए थे। अब बात गोवा की कर लेते हैं। 40 विधानसभा सीटों वाले प्रदेश गोवा में कांग्रेस नेता दिगंबर कामत नेता प्रतिपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं। साल 2007 से 2017 तक मुख्यमंत्री रह चुके दिगंबर कामत का जन्म 8 मार्च उन्नीस सौ चौवन को मारगांव में हुआ था। पेशे से व्यापारी और real estate developer Digambar Kamat इस बार मड़गांव विधानसभा से चुनाव लड़ने वाले हैं। कांग्रेस ने आठ उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है, जिसमें दिगंबर कामत का नाम शामिल है। कई पदों पर अपनी सेवाएं दे चुके दिगंबर कामत एक कुशल राजनीतिज्ञ हैं और वो कांग्रेस के अलावा भाजपा की टिकट पर भी चुनाव लड़ चुके हैं। साल उन्नीस सौ चौरानवे में जब कांग्रेस ने दिगंबर कामत को टिकट नहीं दिया था, तब उन्होंने भाजपा का दामन थाम लिया था। लेकिन 2005 में उनकी घर वापसी हुई और सर्वसम्मति से विधानसभा के नेता के रूप में उन्हें चुना गया। अब बात पंजाब की करते हैं। पंजाब में चरणजीत सिंह चन्नी के नेतृत्व वाली कांग्रेस की सरकार है और आम आदमी पार्टी नेता Harpal Singh Cheema नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में हैं।
10 फरवरी 1974 को जन्मे Harpal Singh Cheema संगरूर जिले में स्थित दिरबा विधानसभा क्षेत्र से आम आदमी पार्टी के विधायक हैं। वे साल 2017 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले आम आदमी पार्टी में शामिल हुए थे। उन्होंने शिरोमणि अकाली दल के एक लोकप्रिय पंजाबी कबड्डी खिलाड़ी गुलजार सिंह मूनक और कांग्रेस के अजेब सिंह रतोलन के खिलाफ चुनाव जीता था। उन्हें साल 2018 में पंजाब विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष नियुक्त किया गया था। मणिपुर साल 2017 के विधानसभा चुनाव में सबसे ज्यादा सीट जीतने के बाद भी कांग्रेस सरकार बना पाने में सफल नहीं हो पाई थी। ऐसे में तीन बार के मुख्यमंत्री रहे Okram Ibobi Singh नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में आ गए। कई बार हमलों का सामना करने वाले Okram Ibobi Singh ने साल 2017 में थौबल निर्वाचन क्षेत्र से अठारह मतों से जीत दर्ज की थी। 60 विधानसभा सीट वाले मणिपुर में कांग्रेस 28 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी, जबकि भाजपा 21 सीटें ही हासिल कर पाने में सफल हुई थी। फिर भी सरकार बना ली और मौजूदा समय में भाजपा की स्थिति कांग्रेस से कहीं ज्यादा मजबूत है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।